लोकसभाद चुनाव का महापर्व चरम पर है 12 अप्रेल को पहले चरण की वोटिंग के बाद आज 12 राज्यों की 95 सीटों पर मतदान जारी है जिन में बिहार, 36 गड, उत्तरप्रदेश, असम, जम्मो कश्मीर, करनाटक, मनिपुर, बंगाल, ओडीशा, महराष्ट, पुझुचेरी और तमिलनाडू शामिल है दूसरे चरण में 97 सीटों पर मतदान होना था लेकिन तमिलनाडू की वेलोर लोकसभा सीट पर एक द्रमुक उमीदवार के कारेले से भारे मात्रा में नकदी बरामत होने की वज़ह से चुनाव रद कर दिये गए वही त्रिपुरा पूर्वलोक सभाक्षेत्र में खराब कानून विवस्था होने की वज़ह से निर्वाचन आयोग ने आज होने वाले मतदान को 23 अपरेल को करवाने का फैसला लिया है अब जिन 95 सीटों पर मतदान जारी है उनमें बहुत से दिगजों की साख दाओं पर लगी है जिनमें सबसे पहले बात करते हैं मतुरा से बीजेपी सांसद हेमा मालिनी की हेमा मालिनी के सामने RLD के नरेंदरु सिंग तोमर ताल छोक रहे हैं जो हेमा मालिनी को कड़ी टक कर देना चाहते हैं हालंकि पिछले 2014 के लोग सभा चुनाव में भी हेमा मालिनी को ही इस सीट से जीत हासल हुई थी फिर बात करते हैं आगरा सीट की जहां बीजेपी ने प्रत्याशी के तौर पर S.P. सिंग बगेल को टिकेट दिया है वहीं उनके सामने B.S.P. के मनोज कुमार सोनी ताल छोकते हुए नज़रा रहे है 2014 में सीट पर केंद्रिय मंत्री रामशंकर कठेरिया ने जीत दर्च की थी अब बारी है तीसरी सीट की यानि की फथेपुर सीक्री सीट जहां से कॉंग्रेस ने राजबबबर को मैदान में उतारा है तो वहीं B.J.P. के राजकुमार चाहर उन्हें कडी टकर दे रहे है पिछले चनाव में यहां मोदी लहर में B.J.P. के बाबुलाल ने जीत दर्च की थी अगर अमरोह की बात करें तो इस सीट पर B.J.P. के कवर सिंग तवर B.S.P. के कुवर दानिश अली को टकर दे रहे है B.J.P. ने 2014 के बाद फिर एक बाद कवर सिंग तवर पर ही अपना दाओ खेला है बात करें पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग सीट की तो इस सीट से B.J.P. के राजु सिंग बिस्ता की T.M.C. प्रत्याशी अमर सिंग राय से कड़ी टकर है 2014 के चनाव में B.J.P. के SS अलुवालिया ने यहां जीत दर्च की थी बात करें श्रीनगर सीट की तो यहां नाशनल कॉन्फरेंस और P.D.P. के बीच कड़ी टकर है क्यूंकि यहां नाशनल कॉन्फरेंस के फारुक अब्दुल्ला और P.D.P. के आगा सैयद महसिन के बीच टकर है जबकि पिछले चुनाव में P.D.P. के तारिक हमीत कारा यहां से जीते थे और 2017 के उप चुनाव में फारुक अब्दुल्ला विजय हुए थे बात करें ओडिशा की बलांगिर सीट की चुनाव के दूसरे चरण में B.J.P. की संगीत कुमारी सिंग देव यहां B.J.D. के कलिकेश नरायन सिंग देव को चुनावती दे रही है जबकि 2014 में B.J.D. के कलिकेश नरायन सिंग देव ही विजय हुए थे वही तमिलनाडू की हाई प्रोफाइल सीटों में से एक शिवगंगा सीट भी होट बनी हुई है जहां कॉंग्रस ने पी चिदमरम के बेटे कार्थी चिदमरम को टिकट दिया है जिनके खिलाफ B.J.P. के एच राजा ताल छोक रहे है 2014 की बात करें तो A.I.A.D.M.K. के सेंथिल नाथन यहां से जीते थे तमिलनाडू के दक्षिन प्रांत में बसे तूती कोरिन तूतुकुडी से B.J.P. की T. सौंधराजन मैदान में है जो D.M.K. की कनी मोजी को टकर दे रही है इस सीट से पिछले चुनाव में A.I.A.D.M.K. के के जे त्याग राज जीते थे A.I.A.D.M.K. के C. गोपाल कृष्णन जीते थे कन्या कुमारी सीट से B.J.P. के P. राधा कृष्णन मैदान में है और उनको टकर दे रहे हैं कॉंग्रेस के H. वसंध कुमार हलांके 2014 में ये सीट B.J.P. के ही पाले में थी और पी राधा कृष्णन ही यहां से सांसत के तौर पर चुने गए थे बेंगलूरू दक्षिन से तो B.J.P. के सबसे युवा प्रत्याशी तेजस्वी सूरिया अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और ताल छोक रहे हैं कॉंग्रेस के B.K. हरिप्रसाद के खिला B.J.P. को इस सीट से बहुत सी उमीदे हैं इसलिए ये सीट भी होट बनी हुई है पिछले चनाव में इस सीट से B.J.P. के अनंत कुमार विजई हुए थे वही करनाटा की तुमकुर सीट से B.J.P. के G.S. बासवराव G.D.S. के HD देवगोडा को टकर दे रहे हैं जबकि पिछले चनाव में ये सीट कॉंग्रेस के पास थी और मुद्दा हनुमे गोडा को यहां से जीत हासल हुई थी बिहार की कटिहार सीट से कॉंग्रेस प्रत्यार्शी तारिक अन्वर मैदान में है तो उनका मुकाबला NDA प्रत्यार्शी दुलाल चंद्र गोस्वामी से है जम्मू कश्मीर की उधंपुर सीट पर केंद्रिय मंत्री जितेंद्र सिंग यादब का मुकाबला कॉंग्रेस के विक्रमादित्य सिंग से है जो की महराजा हरिस सिंग के पोत्र है इस सीट से जेके पैंथर्स पार्टी के हर्षदेव सिंग भी मैदान में है 2014 में यहाँ जितेंद्र सिंग ने ही कॉंग्रेस के गुलाम नभी आजाद को करीब साथ हजार मतों से हराया था महराश्ट्र की सोलापूर सीट भी इस चरण में खास है क्यूंकि इस सीट से देश के पूर्व गृह मंतरी सुशील कुमार शिंदे तीन बार सांसत बने लेकिन 2014 में उन्हें बीजेपी के शरद बनसोडे से हार का सामना करना पड़ा था अब इस चरण में बीजेपी ने फिर एक बार शरद बनसोडे पर दाओं खेला है तो वहीं कॉंग्रिस ने सीट से इस बार भी सुशील कुमार शिंदे को ही उतारा है ये कुछ ऐसी खास सीटे हैं जिन पर प्रतियाशियों के बीच कड़ी चकर है जिन में दो तो बॉलिवुट के दिगज है एक तो बीजेपी की हिममालनी और दूसरे कॉंग्रिस के प्रतियाशी राजबबर इस चरण में आज सीटें ऐसी हैं जिनके लिए पूरे 85 प्रतियाशी मैदान में हैं 2014 में इन आज सीटों पर बीजेपी का ही कबजा था इस बार क्या समीकरण बनते हैं ये देखने वली बात होगी क्यूंकि 2014 के मुकाबले इस बार का चुनावी गठ जोड काफी अलग है जैसे यूपी में बीजेपी, एसपी और आरेलडी का गठ बंदन वहीं कॉंग्रस भी अपने खोई जनाधार को वापस पाने के लिए पूरजोर कोशिश कर रही है अब देखना दल्चस्प होगा कि विपक्ष की ये कोशिशें 2019 के चुनाव में बीजेपी पर भारी पड़ती है या फिर बीजेपी 2014 की तरह इस बार भी जीतने में काम्याब हो जाती है